Hey guys, welcome back to my channel Sunshift Public Administration मैं आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने चैनल पर जो नए सब्सक्राइबर्स हैं जुन्होंने अभी अभी मेरा चैनल देखा है तो उनके लिए ब्रीफ इंट्रो दे देती हूँ मैं आप लोगों का यह बताना चाहती हूँ कि आप लोगों की मदद से हमारी जो लास्ट वीडियो थी that was all about की अनकेडमी पे मेरा next course आने वाला है crash course आने वाला है find plus course and special classes fine तो मैं आप लोगों को यह बताना चाहती हूँ कि उसको finally successfully complete करने के बाद now I am planning कि आप लोगों के लिए कुछ और special classes और next plus course लेकर आऊं in the upcoming months तो I have decided कि मैं आप लोगों के लिए जुलाई मन्त में 13 like special classes लेकर आ रही हूं special classes are basically the free classes जो कोई भी attend कर सकता बीट लाइक paid subscriber और बीट लाइक free subscribe free जो जिनके पास unacademy app है वो उन्सको देख सकता है fine तो इसी सीरीज में continue करते वे let me give you a brief introduction about myself तो अगर आप लोग जाकर unacademy पे मेरा profile देखेंगे तो वो कुछ ऐसा देखेगा actually काफी students का message कभी कभी आता है कि मैं आपका profile ही नहीं मिलता आपका course यो नहीं होता तो प्लीज उसका बस एक ही रीजन है आप थोड़ा spelling का ध्यान रखेए it is k-a-n-i-c-a spacing fine तो उस चकर में कहें थोड़ा सा issue कभी कभी हो जाता है students को मिल नहीं पाता तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि crash course public administration crash course on public administration part one मेरा complete हो चुका है और इसी सीरीज में आगे में आप लोगों के लिए जुलाई मन्त में कुछ और special classes and plus classes लेकर आ रही हूं पर उसके लिए उसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना है इस follow वाले बटन पर क्लिक करना है फॉलो वाले बटन पर क्लिक क्यों करना है क्योंकि अगर आप यहां पर एक बार फॉलो कर लेंगे तो आपके पास क्या होगा कि जैसे plus classes का schedule तो पुरा fixed रहता है उस तारिक को यह class होने वाली है उस तारिक को doubt clearing session है weekly quiz है like mega quiz है पर क्या होता है जो special classes की अगर हम बात करते हैं that is free classes तो उसका schedule like an academy पे ग्यारा गंटे पहले ही डालना होता है fine तो कभी-कभी क्या होता है कि time हर बार special classes का fix नहीं रहता वो तो up to the educator होता है कि वो किस समय कौन सी class लेना चाहता है ठीक है तो उसमें क्या रहता है कहीं आपकी कभी कोई class miss नहुजा को important session क्योंकि recording तो आप देख सकते हैं पर recording में क्या है वो बात नहीं आती like अगर आप students के साथ interact करेंगे class में like questions solve करेंगे आपको पता चलेगा आपको कितना आ रहा है आप कहां lag कर रहे हैं तो वो चीज़ आपको वहां help करेगी fine तो मैं आपको बताती हूँ कि मेरा जो July में course आने वाला है वो किस से related है तो देखिए एक course तो वही उसी के continuation में है जो मैंने first अपना complete किया है आप first वाला देख सकते है crash course on public administration यह first part था इसी को भी continue करके मैं लेकर आ रही हूँ 1st July से second part of crash course on public administration I think approximately अगर syllabus में 10 units है आपने syllabus देखा होगा अपना public ad का तो उन 10 units में से 4 units तो approximately complete हो ही गया है like introduction to public administration हो गया second unit हमारी है administrative thinkers then third है Indian administration and fourth है state and district administration तो वो सब तो इसमें cover हो गया part 1 में अब आगे वाली जो 10 units में से like कितनी units बची हमारी approximately 6 units बची तो 6 units में से कुछ part में आप लोगों का crash course on public administration part 2 में लेकर आउंगी और then फिर जो remaining part रहेगा वो हम next month discuss करने वाले है ठीक है अगस्ट वाले month में इसके अलावा students ने कहा कि ma'am course अपनी जगे ठीक है क्योंशे वो चलता रहता है like division होता रहता है या कुछ लोग एकदम scratch से start करते हैं class में ही आके पढ़ते हैं वहीं से उनको पता चलता है अच्छ ली एक और course लेकर आ रहे हूं that is practice course on public administration इसमें हम लोग क्या करेंगे इसमें हम लोग यह करेंगे कि जैसे कुछ important topic हो गए नैसे syllabus में तो आपके 10 units हैं उन 10 units में भी काफी like सब में से अगर question आते हैं 10-10 question भी आते हैं तो कुछ तो ऐसा point रहता होगा जिसमें से like जादा question आते question हर बार आता ही आता है ठीक है तो वो वाले जो important topics हैं और उनसे related जो question बनते हैं exam perspective से या फिल एक sample question या mock question वो में इस practice course में discuss करने वाले हूं तो यह start होगा from second जुलाई से और यह start होगा first जुलाई से बाकी आप लोग timing वगरा आप लोग सब देख सकते हैं profile पे visit करके ठीक है और इसके अलावा मैं आप लोगों को यह और बता दूँ कि यह तो चलिए plus course है ठीक है बाकी मैंने आपको 13 special classes की भी बात कर दिये 13 special classes मतलब 13 free classes जो कोई भी देख सकता है जिसके पास unacademy app है fine तो अगर अभी तक आप लोगों ने यह वाला नहीं लिया है like paid subscription नहीं लिया है तो आप लोग ले सकते हैं with the use of code मैं आपको code बता देती हूँ एक बार अपना उससे आपको कह थोड़ी सी help हो जाएगे तो code है k-a-n-i-c-a उसके बाद 2020 ठीक है 2020 बाकी अगर code ना लगे कोई दिक्कत है तो you can message me on my telegram group मैं आप लोगों को group का link नीचे mention कर दूँगी इसके अलावा जो practice course होगा या crash course on public administration part 2 है इसका link भी मैं आपको description box में दे दूँगे तो उससे क्या है आप एक बार preview देखकर like उसमें preview डलावा होता है 2 minute something का तो आप उसमें से देखकर ये देख सकते हैं कि कौन-कौन से topics cover करने वाले हैं या classes कैसी रहने वाली है fine इसके अल है उसके बाद हम मिलते हैं then first of July को या second of July को और मैं आप लोगों को एक और बात बता दूँ कि if you have any suggestion like कि मैं जैसे 13 special classes मैंने बोला है तो पढ़ाई तो अपनी जगे है ही सही like पढ़ाई तो हम करेंगे इसलिए वो special classes है बाकि जो first session है जो special classes का first session होने वाला है तो I am planning कि मैं वो first of July को रखूँ ठीक है तो अगर आप लोगों कि किसी तरह के कोई भी suggestion हो कि मैं बाकी 12 classes में तो हम खेर course cover करेंगे ही सही MCQs हो गया या important topic हो गया या कोई general discussion हो गया regarding subject matter पर first जो special class है वो मैं आप लोगों पे छोड़ती हूँ इसका क्या मतलब है कि मैं आप लोगों से suggestion चाहते हूँ कि आप first class किसके ऊपर देखना चाहते हैं like be it motivating session और strategy related to paper 1 और paper 2 या फिर public administration और paper 1 को कैसे like simultaneously लेकर चले या फिर preparation strategy हो गया time management हो गया उन सबसे related तो प्लीज इस बारे में थोड़ा सा सोचिए और मुझे अपने comment box में ज़रूर बताईएगा या फिर you can message me on my telegram group also fine, so that's all for today, thank you, keep smiling fine, thank you